हेलो नमस्कार dear student, welcome to success career. आज के इस वीडियो में आप लोग देखने वाले हैं आईटीबीपी की तरफ से रिक्रूटमेंट निकल कर आ रहा है, आईटीबीपी रिक्रूटमेंट वेबसाइट की तरफ से, ठीक है, जो कि ये ऑफिशियल अपडेट है। और ये फॉर्म कब से बढ़ा जाएगा आईडी ITBP Head Constable का, इसमें हम पूरी जानकारी बात करने वाले हैं। देखिए, Indo Tibetan border police force जो कि मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के द्वारा इसको कंट्रोल किया जाता है और ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का है, यानी सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब है। अब किसके लिए पोस्ट निकल कर आए, recruitment to the post of head constable, ठीक है, combatant ministerial direct entry limited departmental competitive examination, ठीक है, इसके लिए पोस्ट निकल कर आ रहा है, जिसके लिए यहाँ पे सैलरी जो होगी आप लोगों का पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये से लेकर इक्यासी हज़ार एक सौ रुपये सेवेंथ सी पी सी के द्वारा यहाँ पे लागू होगा, ठीक है। इसकी पूरी डिटेल नोटिफिकेशन ये आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे वैकेंसी कितनी आई है, क्या क्या इंपॉर्टेंट डेट है, कैसे आपका एप्लीकेशन फ़ीस कितना लगने वाला है, ये सभी बात करेंगे। ये नोटिफिकेशन आप लोग अपने ब्राउज़र का मोबाइल ओपन कर लीजिएगा और उसमें गूगल पे आप लोगों को सर्च करना है success career dot co dot in ना, SUCCESS CAREER ऐसे सर्च करेंगे success career dot co dot in, तो आप ऑफिशियल वेबसाइट पे चले जाएंगे success career dot co dot in के, और आपको नीचे चले जाना है लेटेस्ट जॉब वाले सेक्शन पे, ठीक है। यहाँ पे देखिए लेटेस्ट जॉब वाला सेक्शन है, यहाँ पे आप लोगों को बहुत ढेर सारे जॉब मिल जाएंगे, जैसे I T B P, U P R winner, railway, B S F, U P P C L और साथ में बहुत ढेर सारे अन्य वैकेंसी भी है। अगर आप प्राइवेट जॉब करना चाहेंगे तो सबसे नीचे आ जाएंगे, यहाँ पे यहाँ पे प्राइवेट जॉब वाला सेक्शन भी मिल जाएगा। खैर हम सभी चलते हैं लेटेस्ट जॉब में, जो कि आप लोगों को आईटीबीपी की हम पूरी डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे ITBP Head Constable पे मैंने लेटेस्ट जॉब में जाकर क्लिक किया। यहाँ पे देखिए ये जो निकल कर आ रहा है रिक्रूटमेंट, इसकी जो इम्पोर्टेंट डेट है ये 8 जून 2022 से इसकी ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट होगा और ऑनलाइन एप्लीकेशन की जो लास्ट डेट रहेगी 7 जुलाई 2022 तक रहेगा। ये ऑफिशियल अपडेट में, ऑफिशियल नोटिफिकेशन में बोला गया है। देखिए यहाँ पे आ, हम पूरी बात करेंगे, पूरी डिटेल से बात करेंगे। Online application mode will be open, यानी कि 8 जून 2022 से ये ओपन होगा और कब तक चलेगा, सेवेंथ जुलाई 2022 तक चलेगा ये फॉर्म, ठीक है। इंपॉर्टेंट डेट है, और भी इम्पोर्टेंट देख डेट देख, देख लीजिए, जैसे लास्ट डेट फीस पेमेंट का साथ साथ ही रहेगा। एग्जाम डेट अवेलेबल सून हो जाएगा, जैसे ही आएगा तो मैं आपके यूट्यूब चैनल के द्वारा या success career dot co dot in पे ऑफिशियल वेबसाइट पे मैं अपलोड कर दूंगा। यहाँ पे एडमिट कार्ड बिफोर एग्जाम आ जाएगा। अब यहाँ पे दो तरह के देखिए, यहाँ पे आईटीबीपी कांस्टेबल की एप्लीकेशन जो फीस है वो सौ रुपये है, S O B C general E W S की जो फीस है सौ रुपये है, एस टी एस सी के लिए जीरो रुपये है, ठीक है। और ये आप लोग का जो एप्लीकेशन फ़ीस है वो ऑनलाइन मोड में जमा करना है। उसके लिए अब देखिए यहाँ पे दो तरह के जॉब निकल कर आ रहे हैं। पहला जो जॉब है head constable CM direct entry, जिसमें अन्य लोग पार्टिसिपेट करेंगे। और दूसरा जो आ रहा है head constable CM departmental vacancy, तो ये डिपार्टमेंट के लोगों के लिए ना, तो आप इसमें भर सकते हैं। और इसमें एज लिमिट जो रखा गया है वो 18 से 25 साल रखा गया है, जो डायरेक्ट एंट्री वाला है, और डिपार्टमेंटल वालों का 18 से 35 साल रखा गया है। और जो बोर्न होनी चाहिए, आपका जन्म होना चाहिए वो दो जनवरी उन्नीस सौ सतासी के बाद और 2022 का डिपार्ट एक एक दो हज़ार बाईस के बीच की होनी चाहिए। ये बॉर्न बिटवीन लिखा है, ये डिपार्टमेंटल वाला है। और यहाँ पे देखिए आपका बॉर्न जो है उन्नीस सौ सत्तानवे के बाद का होना चाहिए। अब हेड कांस्टेबल की जो फीस है, पे स्केल है, कितना मिलेगा, तो पच्चीस हज़ार पाँच सौ से लेकर इक्यासी हज़ार एक सौ रुपये मिलेगा। इसके लिए एलिजिबिलिटी आपका सीनियर सेकेंडरी सर्टिफिकेट यानी कि ट्वेल्थ सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए, तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे टाइपिंग मांगा गया है, इंग्लिश में पैंतीस पर वर्ड पर मिनट और हिंदी में तीस वर्ड पर मिनट, कोई भी एक आना चाहिए आप लोगों को। अब देखिए यहाँ पे पोस्ट वाइज वैकेंसी डिटेल देखिए तो टोटल 248 पोस्ट निकल कर आया है। Head constable direct entry male के लिए 135 पोस्ट है, फीमेल के लिए 23 पोस्ट है और डिपार्टमेंटल जो है वो 90 पोस्ट है। टोटल 248 पोस्ट निकला हुआ है। और यहाँ पे सिलेक्शन जो होगा ये PT, PST, written written examination, skill test और मेडिकल एग्जाम के थ्रू आपका यहाँ पे सिलेक्शन होगा। फॉर्म को कैसे भरना है तो यहाँ पे लिंक अभी एक्टिवेट नहीं हुआ है। लिंक आठ जून दो हज़ार बाईस को, आठ जून 2022 को एक्टिवेट हो जाएगा। यहाँ से आप नोटिफिकेशन ज्वाइन कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, यदि आपने टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया तो ये ज़रूर ज्वाइन करिए। यहाँ पे आप लोगों को पीडीएफ वगैरह और जॉब की अपडेट तुरंत मिलता रहता है, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं करेंगे तो बहुत ढेर सारे वैकेंसी को मिस कर जाएंगे। और रेगुलर मोड में आप success career dot co dot in की ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट करिए रहिए, आप लोगों को डेली जॉब की अपडेट यहाँ पे मिलता रहेगा। और ये नोटिफिकेशन ज़रूर आप लोग डाउनलोड कर लीजिए आपको, ठीक है। और पूरी डिटेल यहाँ पे है जो मैं आप लोगों से डिस्कस कर दिया शॉर्ट में। अगर वीडियो अच्छा लगेगा देख लीजिए, बहुत सारे यहाँ पे अपडेट आ गया है और भी वैकेंसी आने वाली है। धीरे धीरे जो भी वैकेंसी आएंगी हम उन पर डिस्कस करते रहेंगे। यहाँ पे देखिए, अगर मैं बात करूँ यहाँ पे कैटेगरी वाइज, जैसे कि यहाँ पे head constable compartment ministerial direct entry वालों के लिए, तो यहाँ मेल कैंडिडेट के लिए जनरल में पचपन सीट है, एससी में बाईस सीट है, एसटी में बीस सीट है, ओबीसी में चौबीस सीट है और ईडब्ल्यूएस में चौदह सीट है। टोटल डायरेक्ट एंट्री मेल के लिए एक सौ पैंतीस सीट। अगर हम कैटेगरी वाइज फीमेल की बात करें तो दस जनरल में, एससी में चार है, एसटी में तीन है, ओबीसी में चार है, ईडब्ल्यूएस में दो है। टोटल यहाँ पे तेईस पोस्ट है। ये कौन सा है? डायरेक्ट एंट्री वाला, जो कि आप लोग इसके लिए एलिजिबल हैं। और ये डिपार्टमेंटल है, डिपार्टमेंट वाले इसको भरेंगे।
तो इसमें है कि डिपार्टमेंटल कॉम्पिटिटिव एग्जाम, इसमें जनरल में चौहत्तर पोस्ट निकल कर आया है, एससी में आठ पोस्ट निकल कर आ रहा है, एसटी में आठ पोस्ट निकल कर आ रहा है, टोटल यहाँ पे नब्बे पोस्ट निकल कर आ रही हैं। और इसके लिए ऑफिशियल वेबसाइट जो है W W dot recruitment dot I T B P I T B police dot N I C dot in है। यहीं से आप लोगों को ऑनलाइन फॉर्म एक्टिवेट होगा जो कि आठ जून से एक्टिवेट होगा, ठीक है। और चलेगा कब फॉर्म? सात जुलाई तक, तो काफ़ी ज़्यादा है। इसके लिए आप लोगों को ज़्यादा पढ़ाई की ज़रूरत नहीं है, क्लास ट्वेल्व पास आउट होना ज़रूरी है बस, और आप इसके लिए एलिजिबल हैं। और रही बात जो टाइपिंग की, तो टाइपिंग जब आप लोग सिलेक्शन हो जाएंगे तो आप लोगों का टाइपिंग की क्या हो जाएगी, वहाँ पे प्रैक्टिस कर लेंगे, तैयारी हो जाएगी, कोई बड़ी बात नहीं है। पैंतीस वर्ड पर मिनट इंग्लिश में, ठीक है, तो आप थोड़ी प्रैक्टिस करेंगे हो जाएगा। फॉर्म को ज़रूर अप्लाई करिएगा यदि आप ट्वेल्व पास आउट हैं तो। किसी तरह की क्वेरी होगी तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, ठीक है, कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा, या हो सकता है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर दीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। टेलीग्राम में भी आप कमेंट कर सकते हैं। और देखिए कौन कौन से जॉब यहाँ पे अपडेट है, तो अन्य जॉब की भी मैं आप लोगों को बता दूं कौन कौन सा आया हुआ है। देखिए आईटीबीपी का, यूपीआरवीएनएल का, रेलवे का, बीएसएफ का, यूपीपीसीएल का, सीएसआईआर, सीएलआरआई का, उसके बाद Himachal hill portal company recruitment जो कि ये गवर्नमेंट का ही है, यूपीएससी एनडीए का, uranium corporation of India limited का यहाँ पे जॉब है, आरआरसीएटी रिक्रूटमेंट 2022 का जॉब आया हुआ है, SSC Delhi police head constable recruitment आया हुआ है, और टीएसएसपीडीसीएल रिक्रूटमेंट 2022 ये बिजली विभाग का है, तो ये अभी ऑनलाइन फॉर्म हो रहा है, इसको आप अप्लाई कर सकते हैं। मारुति सुजुकी में आया है, कोचिंग शिपयार्ड लिमिटेड में वैकेंसी आई हुई है, और BECIL junior engineer recruitment निकल कर आ रहा है ना। और यहाँ पे <clears throat> देखिए प्राइवेट जॉब की बात करें तो प्राइवेट जॉब भी आ रही हैं बहुत सारी, जैसे महिंद्रा में अभी जॉब निकल कर आया हुआ है और तीन अदर कंपनियां हैं साथ में। M R F tyre campus placement आया हुआ था, campus placement recruitment ITI diploma BTech सबके लिए यहाँ पे आया था। रिलायंस जियो इन्फोटेक लिमिटेड की तरफ से यहाँ पे रिक्रूटमेंट निकल कर आया था, ठीक है। तो आज के लिए वीडियो में इतना ही। Thanks for watching this video guys, मिलेंगे नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए बाय।